प्रधान मंत्री नरिंद्र मूदी आज यूपी के गोरकपूर में प्रधान मंत्री किसान सम्मान निधी योजना लॉंच करेंगे और पीम ने आज की दिन को अतिहासिब बताया लोग सभाचुना से पहले प्रधान मंत्री आज किसानों को बड़ा तौफा देने जा रही है आज पीम मोदी किसानों के खाते में 2000 रुपई किष्ट ट्रांसफर करेंगे पीम मोदी एक करोड किसानों के बैंक खातों में 2000 रुपई डालेंगे अगले दो से तीन दिनों में और एक करोड किसानों के बैंक खातों में 2000 रुपई ट्रांसफर किये जाएंगे किसानों के गुड निव जिहां किसान भाई ओ पीम किसान सम्मान निदी योचना से जुड़े 12 करोड किसानों के आज कदिन बेहादी खास होने जा रहा है आज पीम मोदी पीम किसान सम्मान निदी योचना के ताथ देश के करोड किसानों को सम्मान निदी देने जा रहे हैं जिहां किसान भाई आपको उता दें किसान सम्मान निदी योचना के ताथ 12 करोड सदी किसान भाई अपना रेजिस्ट्रेशन करवा चुके हैं आपको उता दें इस योजना के ताहत 8.5 करोन किसानों की खाते में आज पीम मोधी 22,000 रुपए ट्रांसफर करने वाले हैं आपको उता दें अगर आप भी पीम किसान योजना का लाव लेते हैं तो यह खबर आपके बड़े ही काम की है देखिए अब तक किसानों की खाते में 13-14 किस्ट के पैसे ट्रांसफर कर दिये गए हैं वहीं आप किसान पीम किसान योजना की 15 किस्ट का इंतजार कर रहे हैं जिनका इंतजार आज पीम मोधी कुछी देर बाद खत्म करने वाले हैं आपको बता दिये जो धनरासी है आज 9 करोण किसानों के खाते में करीव 18,000 करोण रुपए के धनरासी पीम मोधी डिबिडे के माध्यन से दिन के 11 बजे ट्रांसफर करने वाले हैं जिहां किसान भाईव आपको दादें अगर आप भी स्योजना का लाव लेना चाहते हैं तो इसके लिए आपको अपना EKYC का बैरिफिकेशन करवाना अनिवार कर दिया गया है अगर आपने अपना EKYC बैरिफिकेशन करवा रखा है तो आपकी खाते में निश्चित तौर पर पीम किसान युजना की 15 वी किसकी धनरासी ट्रांसपर कर दी जाएगी अगर या धनरासी आपकी खाते में आज ट्रांसपर नहीं होती तो आपको दो दिन तक इंतजार करना है या फिर आप अपने नजदी के CSC सिंटर पर जाकर अपनी समिस्या का समधान ले सकते हैं धन्यवाद